नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज की इस नई वीडियो में। देखिए, स्ट्रेट लाइन का कल आपका चैप्टर स्टार्ट कर दिया गया था। उम्मीद करते हैं आपने वीडियोस कल की देखी थी और जितने भी फार्मूले कल मैंने आपको बताए थे वे सारे के सारे फार्मूले आपने नोट डाउन ज़रूर किया होगा और आपने याद भी कर लिया होगा। तो अगर आपने फार्मूले याद कर लिए हैं तो बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि आज की इस वीडियो में आपके बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि सरल रेखा से आपके आते ही आते हैं, वे सारे के सारे मैं क्वेश्चन आज के इस वीडियो में कराऊँगा। और जो भी क्वेश्चन अगला जो है ज़्यादा से ज़्यादा करा पाएँगे उतना करा दिया जाएगा। फिर अगर आपका क्वेश्चन बच रहा है या जो भी चीज़ें हैं आपको जब रिवीजन कराया जाएगा, क्योंकि टाइम बहुत ही ज़्यादा कम है, तो इसलिए जब भी आपका जो है कल से आपका रिवीजन स्टार्ट कर दिया जाएगा और मिसलिनियस क्वेश्चंस के साथ में आपके बढ़िया से पूरे एकदम ट्रिक के साथ में रिवीजन कराया जाएगा, तो उसमें आपका सारा का सारा कवर करा दिया जाएगा। तो अगर आप लोग वीडियो को रेगुलर देखते हैं तो आप लोग से मैं ये ये ज़रूर कहूँगा कि आप लोग कल से जितने भी चैप्टर्स का आपका सिलेबस का मिसलिनियस क्वेश्चन जितने भी पार्ट आपके कराए जाएँगे 10-15 दिन, तो आप लोग प्लीज़ उसे केयरफुली ज़रूर पढ़ लीजिएगा, क्योंकि आपके बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण और बहुत ही अच्छे तरीके से आपके मिसलिनियस क्वेश्चन की सीरीज चलाई जा रही है। तो आप लोग प्लीज़ वीडियो को रेगुलर देखिएगा। तो आज की वीडियो आप लोग पूरा आखिरी तक देखिएगा, क्योंकि आज की इस वीडियो में आपके सरल रेखा से जुड़े जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं वे मैं आपको आज कराने वाला हूँ। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। और अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कीजिए और अपने सभी दोस्तों के पास में वीडियो को शेयर भी कर दीजिए। जैसा कि आपको मैं डेली कहता हूँ कि वीडियो को ज़रूर शेयर कर दिया कीजिए। वीडियो शेयर करने से आपका एक ये फ़ायदा होगा कि आपके जितने भी फ्रेंड्स होंगे वे लोग वीडियो तो देख सकेंगे और उन उन लोगों के साथ साथ आप भी पढ़ने में अपनी जो है मन लगाएँगे। ठीक है, तो चलिए यहाँ पे देखिएगा, सबसे पहला जो आपका क्वेश्चन है, मैं आपसे एक चीज़ ज़रूर कहूँगा कि जितने भी क्वेश्चन मैं आज के इस वीडियो में लेकर के आया हूँ आपका इस चैप्टर से, अधिक जो है 90 परसेंट आपके क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। देखिए 2010 में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, क्योंकि ये चैप्टर मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है कि ये चैप्टर आपका बहुत ही खास है, तो आप लोग अच्छे से पढ़िएगा। देखिए पहला ही क्वेश्चन आपका देखिए आया है Polytechnic एंट्रेंस एग्जाम 2010 में। देखिए इसमें क्या कहा जा रहा है, कहा जा रहा है कि दो समानांतर रेखाओं three x minus five y plus seven is equal to zero और दूसरा जो रेखा है six x minus ten y minus five is equal to zero के बीच की दूरी क्या होगी। अब देखिए बीच की दूरी पूछ रहा है तो बीच की दूरी का फार्मूला आपको पता होना ज़रूरी है। जैसा कि मैंने कल की जो है आपकी वीडियो में जितने भी फार्मूले दिए गए थे सारे के सारे फार्मूले मैंने आपको करा दिए थे। तो आज का जो आपका है उसका है कि बीच की दूरी, दो समांतर रेखा हैं और दोनों समांतर रेखाओं की हमें बीच की दूरी ज्ञात करनी है। तो समांतर रेखाओं के बीच की दूरी का जो फार्मूला होता है वो क्या होता है आपको पता होना चाहिए। तो इनके बीच की जो दूरी का फार्मूला होता है आपको मैं डायरेक्ट बता दे रहा हूँ क्या होता है। कैपिटल डी मान लेते हैं बीच की दूरी को, तो capital D is equal to होता है सी वन और ये होता है सी वन या सी टू जो भी बड़ा हो उसमें से घटा दिया जाता है, माइनस माइनस कर दिया जाता है एक को, और ऊपर हो जाता है under root A square plus में बी स्क्वायर आपका नीचे हो जाता है, ठीक है। तो ये आपका हो जाता है दूरी का फार्मूला। चलिए हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं और यहाँ से जो भी चीज़ें हमें मिल रही हैं वो हम पहले लिख लेते हैं। देखिए ए बी सी जो भी चीज़ें हमें मिल रही हैं वो हम लिख लेंगे, लेकिन हम सबसे पहले क्या निकालेंगे, यहाँ से हमें सी वन और सी टू फाइंड करना होगा। तो देखिए दो समांतर रेखाएँ हैं आपकी, पहली रेखा आपकी यहाँ पे दी गई है, दूसरी आपकी ये दी गई है। अब देखिए यहाँ से आपको क्या करना है, यहाँ से आपको निकालना होगा सी वन और सी टू, मतलब जो यहाँ पे मैंने आपको अभी जो बताया था फार्मूले में सी वन और सी टू, वो आपकी क्या है, वो हमें यहाँ पे ज्ञात करना होगा। देखिएगा सबसे पहले आप देखिए जो पहले समीकरण से, तो पहला वाला जो समीकरण हमें दिया है, या फिर हम इसे पहली रेखा कह सकते हैं, जो पहली समांतर रेखा है, वहाँ पे अगर हम इसे जो है A X, A X plus B Y plus C बराबर ज़ीरो से अगर हम कंपेयर करें, ठीक है, अगर हम इसे कंपेयर करते हैं इस समीकरण से, तो यहाँ से हमें c क्या मिल जाएगा, c बराबर मिल जाएगा सेवन, क्योंकि आप यहाँ पे देख सकते हैं जो यहाँ पे आपका समीकरण दिया गया है ये आपका A X plus B Y plus C is equal to zero के फॉर्म में दिया गया है। तो यहाँ पे c आपका क्या है, वो आपका है सेवन, और इसे हम सी वन मान लेते हैं, ठीक है, जैसा कि हमने अभी फार्मूले में बताया था सी वन, लेकिन यहाँ पे देखिए क्वेश्चन में आपका डी माना गया है, तो आप ए बी सी डी जो भी आप मान सकते हैं, एक्स वाई जेड जो भी मानने वाला हो, जैसा कि इन चीज़ों में जो ना दिया हो वो हम यहाँ पे मान सकते हैं। तो चलिए हम इसे सी मान लेते हैं, या फिर यहाँ पे जो डी माना गया है तो हम इसे डी ही मान लेते हैं। चलिए यहाँ पे ये आपका क्या हो गया, डी वन हो गया, ठीक है। अब देखिए हमें इस वाले समीकरण से निकालना है, क्या डी टू निकालना है, सी टू चाहे कहें चाहे डी टू कहें, ठीक है। तो स्मॉल डी टू हमें निकालना है, तो यहाँ पे आप एक चीज़ देखने को पाएंगे, देखिए यहाँ पे छः है, यहाँ पे दस है, मतलब इन दोनों में कहीं पे आपको दो छिपा हुआ मिल रहा है। तो हम क्या करते हैं, इस पूरे समीकरण में क्या करते हैं, दो से भाग दे देते हैं। पहले हम इसे A X plus B Y के रूप में बना लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे हम दो से भाग जब दे देंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे आपका दो से भाग हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा, यहाँ पर सब की तरफ जो है आपका दो से भाग हो जाएगा। काटेंगे तो दो तिया छः हो जाएगा, दो पंचे दस हो जाएगा, और यहाँ पे आपका माइनस पाँच बटे दो हो जाएगा। तो जो आपका नया समीकरण बचेगा दो से भाग देने पर या फिर इनमें से दो कॉमन लेने पर, वो आपका क्या बन जाएगा, वो बन जाएगा आपका three X minus five Y minus five by two is equal to zero, और ये आपका क्या बन गया, A X plus B Y plus C is equal to zero के फॉर्म में ये आपका कन्वर्ट हो चुका है। अब यहाँ से भी आपको सी टू निकालना था, यानी आप अगर सी टू मान लें तो सी टू लिख सकते हैं, या फिर आप स्मॉल डी टू माने तो डी टू लिख सकते हैं। अगर आप इसे डी वन मानेंगे तो इसे आपको डी टू मानना होगा, अगर आप इसे सी वन मानेंगे तो आप इसे, आपको इसे, इसे सी टू मानना होगा। तो यहाँ से आपका डी टू क्या आ रहा है, आपका माइनस फाइव बाई टू आ रहा है। क्या आ रहा है, माइनस फाइव बाई टू आ रहा है। अब देखिए दो चीज़ें हमें मिल गई। अब हम फार्मूला लगा देते हैं, कौन सा, समांतर रेखाओं के बीच की दूरी। समांतर रेखाओं के बीच की दूरी का जो फार्मूला आपका होता है क्या होता है, D two minus D one या फिर D one minus D two, जो भी बड़ा होगा उसे हम आगे रखेंगे। अगर डी टू बड़ा होता तो हम डी टू को आगे रखते, अगर हमारा डी वन बड़ा है तो हम डी वन को जो है आगे रखेंगे, ठीक है। जो भी आपका बड़ा होगा उसमें से छोटे वाले को घटा दिया जाएगा। तो आपका D one minus D two upon में under root A square plus B square हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे जो आपका डी वन डी वन दिया था हमने अभी निकाला सात, डी टू आपका निकाल लिया गया माइनस पाँच बटे दो, तो यहाँ से आपका हो गया सात डी वन की जहाँ पे माइनस डी टू था तो माइनस यहाँ पे भी था तो माइनस माइनस आपका यहाँ पे प्लस हो जाएगा पाँच बटे दो। और बटे में आपका क्या आ जाएगा, देखिए बटे में आपको दिया गया है क्या, आपको निकालना था ए और बी, क्या था, ए और बी चाहिए था। तो आपको जो समीकरण दिया गया है दोनों समीकरण में आप देखेंगे तो चाहे जो समीकरण ले लें, चाहे ये ले लें चाहे ये वाला, दोनों में से आपको ए और बी की वैल्यू फाइंड करनी होगी। तो देखिए A X plus B Y plus C के रूप में लिखा है, तो यहाँ से आप अगर ए देखेंगे तो यहाँ पर भी तीन है, यहाँ पर भी तीन है, मतलब ए की जो वैल्यू हमें मिल गई थ्री मिल गई। फिर देखेंगे बी वाली वैल्यू, तो बी की यहाँ पे भी माइनस पाँच है, यहाँ पर भी पाँच है, तो हमारी जो बी की वैल्यू मिल जाएगी वो क्या मिल जाएगी, पाँच ले लेंगे, माइनस में ले सकते हैं तो माइनस का स्क्वायर भी प्लस हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ से आपको ए और बी की वैल्यू मिल गई, ए की वैल्यू थ्री हो गई, बी की वैल्यू माइनस पाँच हो गई। तो अब हम क्या करते हैं, इस फार्मूले में रख देते हैं ए और बी की वैल्यू और डी वन डी टू की वैल्यू। तो देखिए जब हम डी वन की वैल्यू रख रहे हैं तो सात हो जाएगा, प्लस में पाँच बटे दो हो जाएगा, नीचे आपका क्या हो जाएगा, रूट में A square plus B square होता है, तो ए का स्क्वायर आपका हो जाएगा तीन का स्क्वायर बराबर नौ हो जाएगा, बी का स्क्वायर माइनस पाँच का स्क्वायर आपका हो जाएगा ट्वेंटी फाइव मतलब पच्चीस। तो यहाँ से हमने क्या किया, ये वैल्यू भी रख दिया। अब ऊपर हम सॉल्व कर ले रहे हैं तो सात और सात दो चौदह, चौदह पाँच आपका उन्नीस हो जाएगा, उन्नीस बटे आपका नौ और प्लस में पच्चीस आपका क्या हो जाता है चौंतीस, तो रूट चौंतीस हो जाएगा। और यहाँ पे आपका उन्नीस बटे दो मतलब आपका जो टोटल जो मात्रा मान जो मान आएगा आपका वो आ जाएगा उन्नीस बटे दो रूट चौंतीस। तो यही आपका हो जाएगा बीच की दूरी, दोनों रेखाओं के बीच की दूरी आपका ये हो जाएगा। अब अगर आपको बीच की दूरी का फार्मूला नहीं पता है तो आप लोग याद कर लीजिएगा, ये आपका दूरी का बीच की दूरी का फार्मूला होता है अगर दो समांतर रेखाएं दी गई हों। और अगर आपका ऐसा क्वेश्चन आपको देखने को मिले तो इस टाइप के सारे के सारे क्वेश्चन आप लोग कर लीजिएगा। तो आपका राइट आंसर मिल गया उन्नीस बटे दो रूट चौंतीस, जो कि ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है। तो ऑप्शन नंबर डी आपका एकदम से करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अगली वीडियो जो है अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन भी आप लोगों का देख लेते हैं। देखिए आज के जो क्वेश्चन है थोड़ा जल्दी जल्दी से हम कराने वाले हैं, तो आप लोग ध्यान से देखिएगा, जिससे आपका वीडियो जो है ज़्यादा लॉन्ग भी ना हो और आपके साथ ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन भी अटेंड कर लिए जाएँ। देखिए फिर दिया गया है रेखा दी गई है दो रेखा, अब इनके बीच की दूरी जो है ज्ञात करने के लिए कहा जा रहा है। तो अभी मैंने आपको एक फार्मूला जो बताया है, अभी जो क्वेश्चन बताया है, सेम वही आपका ये भी क्वेश्चन है। तो आप लोग सेम उसी तरीके से ये भी क्वेश्चन निकाल सकते हैं, लगा सकते हैं। देखिए यहाँ पे चार एक्स प्लस दो वाई है, यहाँ पर भी चार एक्स प्लस दो वाई है। तो चलिए जल्दी जल्दी से हम ये क्वेश्चन देख ही लेते हैं। और ये आप, आपको मैंने बताया था जितने भी क्वेश्चन ले रहे हैं बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। देखिए ये भी आपका Polytechnic एंट्रेंस एग्जाम दो हज़ार में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो चलिए हम इसे सॉल्व कर लेते हैं। देखिए दो रेखाएं दी गई हैं, दोनों जो है समांतर रेखाएं हैं। तो देखिए यहाँ पे सी वन आपको दिया गया है क्या, आठ, सी टू आपको क्या दिया गया है, माइनस बत्तीस। दो चीज़ें मिल गई। ए और बी की वैल्यू आप देख सकते हैं, ए बराबर चार दिया गया है, यहाँ पर भी है, बी बराबर दो दिया गया है, यहाँ पर भी है। तो हमें ए बी की वैल्यू निकल निकल के मिल गई और सी वन की वैल्यू मिल गई, सी टू की भी वैल्यू मिल गई। अब हम फार्मूले में डायरेक्ट रख देते हैं। तो रेखाओं के बीच की दूरी आपकी डी क्या होती है, C one minus C two upon root में A square plus B square. तो सी वन की वैल्यू हमारी क्या थी, आठ थी, माइनस में सी टू की वैल्यू क्या हो गई, माइनस माइनस प्लस हो गई बत्तीस, तो आठ प्लस बत्तीस हो गया। नीचे आपका हो जाएगा रूट में A square plus B square, A की वैल्यू चार थी तो रूट ए स्क्वायर मतलब रूट चार का स्क्वायर हो गया सोलह, रूट बी जो है बी का स्क्वायर मतलब दो का स्क्वायर हो गया चार, तो सोलह और चार आपका क्या हो जाएगा, बीस हो जाएगा, रूट बीस हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आपको क्या बच जाएगा, वो मिल जाएगा टोटल आपको चालीस बटे में रूट बीस, चालीस बटे रूट बीस मिल गया। और जब आप इसे काटेंगे तो आपका जो टोटल आएगा वैल्यू वो आ जाएगा चार रूट पाँच मात्रा। क्या आ जाएगा, चार रूट पाँच आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, जो कि आपको ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है। ऑप्शन नंबर डी आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। देखिए इसके पहले वाला क्वेश्चन जो मैंने कराया है सेम वही क्वेश्चन है, तो आप लोगों को इस क्वेश्चन को ज़्यादा समझाने की कोशिश नहीं की है, क्योंकि आप लोगों को पहले प्रश्न से ही आपको ये प्रश्न समझ में आ गया होगा। तो आप लोग अगर नहीं समझ में आ रहा है तो आप लोग फिर से एक बार जो है बैक करके देख सकते हैं, क्योंकि बहुत ही अच्छे तरीके से आपको सारे के सारे क्वेश्चन कराए जा रहे हैं और बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो आपका ये भी क्वेश्चन का राइट आंसर मिल चुका है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर और देख लेते हैं अगला प्रश्न। देखिएगा जो आपका अगला प्रश्न है कुछ उसी प्रकार का है और ये भी क्वेश्चन आपका Polytechnic एंट्रेंस एग्जाम 2013 में पूछा गया है। सेम उसी प्रकार का क्वेश्चन है। देखिए यहाँ पे दो रेखाएं दी गई हैं और इनके बीच की दूरी आपको फाइंड करनी है। चार क्वेश्चन दिए, चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो ये क्वेश्चन आपका अपने आप करना है, सेम उसी टाइप का है। अगर आप नहीं कर पा रहे हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। तो चलिए हम बढ़ते हैं अब अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न भी आपका Polytechnic एंट्रेंस एग्जाम 2010 में पूछा जा चुका है। देखिए कह रहा है कि रेखा ये आपकी दी गई है और जिन चतुर्थांशों से होकर जाती है वे कौन-कौन से हैं। तो ये कौन-कौन से चतुर्थांश से होकर के जा रहे हैं रेखा, वो हमें ज्ञात करना है। अब मैंने आपको कल एक अंतःखंड का फार्मूला बताया था। अंतःखंड का फार्मूला क्या था, x upon A plus Y upon B is equal to one. ये मैंने आपको बताया था अंतःखंड का फार्मूला। यहाँ पे आपको जो ए की वैल्यू मिल रही है वो क्या मिल रही है, तीन। जो बी की वैल्यू मिल रही है वो मिल रही है चार। देखिए इन दोनों को जब आपस में तुलना कराते हैं तो हमें ए और बी की वैल्यू मिल जाती है इस फार्मूले से। ए की वैल्यू हमें तीन मिल गई, बी की वैल्यू हमें चार मिल गई। तो ए और बी की हमें क्या मिल गई, वैल्यू मिल चुकी है। अब हमें ज्ञात करना है कि ये कौन-कौन से चतुर्थांश से होकर जाते हैं। देखिए ए भी आपका पॉजिटिव है, बी भी पॉजिटिव है, मतलब जो आपका एक बिंदु बन रहा है तीन कामा चार, ये दोनों क्या है आपके पॉजिटिव हैं। अब आपको चतुर्थांश पता होना चाहिए कि किस चतुर्थांश में कौन से चतुर्थांश में पॉजिटिविटी और निगेटिविटी का जो है नियम होता है। तो आप ये चतुर्थांश देखिए, पहला जो चतुर्थांश आपका होता है दोनों पॉजिटिव होता है, दूसरा चतुर्थांश जो आपका होता है एक एक माइनस दूसरा प्लस होता है, तीसरे में आपका माइनस माइनस होता है और चौथे में आपका प्लस माइनस होता है। अब कह रहा है कि जो ये आपका रेखा दिया गया है ये कौन कौन से चतुर्थांश से होकर जा रहा है। तो देखिएगा पहला जो आपका था, आप यहाँ पे क्या करेंगे, तीन कामा ज़ीरो ले लेंगे, जो कि आपका प्लस और जो होगा क्या होगा, माइनस होगा। आपके दो ही यहाँ पे आप ध्यान देंगे जब, तो आपके क्या मिल रहे हैं, दो आपको यहाँ पे बिंदु मिल रहे थे, क्या, यक्स अपान ए। हम यहाँ पे पहले आपको फार्मूला वो लिख के दिखा रहे हैं जो आपको दिया गया था समीकरण, x upon three plus y upon four, यही कुछ दिया हुआ था क्या, x upon three plus y upon four is equal to one. A की वैल्यू आपको दी गई है तीन, बी की वैल्यू दी गई है चार। तो अगर हम देखें मूल बिंदु से, मतलब एक्स अक्ष पर अगर हम देखना चाहें तो एक्स अक्ष पर तीन है तो तीन ले लिए, वाई का हम जीरो कर दिए, तो पहला तो यहाँ पे हो गया एक्स अक्ष पे। फिर वाई अक्ष का देखें तो वाई पर जीरो हो जाएगा और जो है वाई पर चार हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमने चार ले लिया, जीरो कामा चार कर दिया, एक्स को जीरो कर दिया, वाई को क्या कर दिया चार, तो ये दो बिंदु मिल गया, ठीक है। और आपका जो दूसरा था वो कहीं पे बीच में मिल जाएगा, जो कि चार कामा तीन, मतलब दोनों एक बिंदु पे मिल जाएंगे, या फिर तीन कामा चार, मतलब दोनों आपके पॉजिटिव हो जाएंगे, कहीं एक बिंदु मिल जाएगा बीच में, ठीक है। तो ये आपका कहाँ कहाँ से होकर के जा रहा है, पहले यहाँ से लेकर के यहाँ तक होकर जा रहा है। तो आपका ये कौन कौन से अक्ष जो है हमारे चतुर्थांश में जा रहा है वो हम देखते हैं। तो देखिएगा, ये देखिए दोनों धनात्मक है, इसलिए कहाँ कहाँ पे है, पहले में देखिए है, ठीक है, फिर दूसरे में है और फिर कितने में है, चौथे में। पहले में भी है, दूसरे में भी है और चौथे में भी है, लेकिन तीसरे में नहीं है क्योंकि माइनस नहीं है, तो इसलिए हमारा माइनस वाला दोनों माइनस वाला नहीं होगा, ठीक है। तो इसलिए हमारा कौन कौन से चतुर्थांश में आ रहा है, पहला, दूसरा और चौथा। तो पहला, दूसरा, चौथा हमारा एकदम से करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो पहला, दूसरा और चौथा हमारा क्या हो जाएगा, एकदम से करेक्ट आंसर हो जाएगा, यही हमारा राइट आंसर होगा। देखिए ये क्वेश्चन आप लोगों को अगर समझ में ना आया हो तो मैं एक बार फिर से बताना बताना चाहता हूँ। देखिए आपको पहले चतुर्थांश पता होना चाहिए, जैसे अभी मैंने आपको बताया था चतुर्थांश कि किस चतुर्थांश में किस बिंदु पे plus plus, minus plus, minus minus और प्लस माइनस, ये चार चारों चीज़ों से आपको पता लग जाएगा कि कौन सा जो है कौन से चतुर्थांश में हमारा ये है। तो यहाँ पे आपको जो एक फार्मूला भी बताया गया वो क्या था, अंतःखंड का फार्मूला था, ठीक है, याद कर लीजिएगा। चलिए बढ़ जाते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखिएगा अगला प्रश्न भी आपका Polytechnic एंट्रेंस एग्जाम 2011 में पूछा जा चुका है। अब यहाँ पर देखिए सबसे पहले क्वेश्चन क्या दिया गया है, बिंदु दिया गया है वन माइनस टू और इससे होकर जाने वाले दोनों अक्षों के बराबर अंतःखंड काटने वाली रेखा का समीकरण। अभी मैंने आपको बताया था कि अंतःखंड जो रेखाएं काटती हैं उनका समीकरण क्या होता है। तो सेम क्वेश्चन है अंतःखंड का, तो अंतःखंड का फार्मूला आपको पता है क्या होता है, x upon A plus y upon B is equal to one. अब यहाँ पे आपको ए और बी की वैल्यू यहाँ पे दी गई है, ए कामा बी, ए की वैल्यू वन है, बी की वैल्यू माइनस टू है, तो हम यहाँ पर ए और बी की वैल्यू रख देंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जो ध्यान दीजिएगा, ये जो आपका दिया है ये ए कामा बी नहीं, क्योंकि ये एक बिंदु है, तो यहाँ पे ये आपका क्या हो जाएगा, एक्स कामा वाई हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एक्स कामा वाई। अब लेकिन हमें क्या कह रहा है, अक्षों से बराबर अंतःखंड है, मतलब जो हमारा ए और बी था वो क्या है, आपस में बराबर है, ए बराबर बी है, क्योंकि देखिए यहाँ पे अक्षों से बराबर है, तो इसलिए जो दूरियाँ हमारी ए कामा बी क्या है, हमारी दूरियाँ हैं अक्ष से, तो ये क्या है आपस में बराबर है, तो हम इसे ए बराबर ए लिख सकते हैं या फिर बी बराबर बी भी लिख सकते हैं, क्योंकि हमारा ए और बी आपस में बराबर है, तो दोनों हम क्या लिख सकते हैं, दोनों को ए लिख दें या फिर दोनों को हम बी लिख दें। तो यहाँ से जो हमारा समीकरण बनेगा x upon A plus y upon B is equal to one, ये बन रहा था। तो यहाँ पे हम चाहे ए बी की जगह पे ए रख दें या फिर हम ए की जगह पे बी रख सकते हैं, क्योंकि ए और बी आपस में बराबर है। तो यक्स अपान ए हो जाएगा प्लस में वाई अपान भी ए हो जाएगा, बराबर में वन हो जाएगा। अब हम इसे सॉल्व कर लेते हैं समीकरण को, तो x plus y is equal to हमारा ए हो जाएगा, क्योंकि हमारा यहाँ पे जो लासा है वो कॉमन हो जाएगा और लासा हमारा इधर आ जाएगा, तो x plus y is equal to one हो ए हो गया। अब हमें निकालना क्या है, समीकरण निकालना है, तो हम सबसे पहले ए की वैल्यू ज्ञात कर लेते हैं। हमें एक्स वाई की वैल्यू दी गई है, तो हमारा यहाँ से क्या हो जाएगा, वन और माइनस में हो जाएगा टू, क्योंकि एक्स प्लस वाई बराबर ए हमारा मिल गया है, तो एक्स की वैल्यू वन हो गई और वाई की वैल्यू माइनस टू हो गई, ये बराबर ए के हो जाएगा। तो यहाँ से जो आपको ए की वैल्यू मिल जाएगी वो क्या मिल जाएगी, माइनस वन मिल जाएगी, ठीक है। ए की वैल्यू हमें क्या मिल गई, माइनस वन मिल गई। अब हमें पता है जो हमारा समीकरण बना है ये वाला समीकरण है, तो हम समीकरण में ए की वैल्यू रख देंगे। तो हमारा जो x plus Y बराबर ए है, तो हमारा ए की वैल्यू अभी हमने निकाल लिया माइनस वन, तो यहाँ से जो हमारा समीकरण बनेगा x plus y is equal to minus one बन जाएगा। और इसे हम क्या लिख सकते हैं, एक्स प्लस वाई और प्लस में वन लिख सकते हैं, क्योंकि ए को हम इधर वन को इधर पक्षांतर कर लेंगे और ये बराबर ज़ीरो हो जाएगा। तो फाइनली हमें समीकरण जो मिल जाएगा x plus y plus one is equal to zero मिल जाएगा, क्योंकि हमारा जो समीकरण अंतःखंड का होता है सेम यही होता है। तो हमारा ये जो हमारा फार्मूला जो हमारा जो समीकरण मिलेगा वो हमें मिल जाएगा, क्योंकि हमें हमने यहाँ पे अंतःखंड का फार्मूला कौन सा लगाया ये भी आप लोग याद रखिएगा, x plus x upon A plus y upon B is equal to one. यहाँ पे ए और बी की वैल्यू बराबर थी, तो हमें ए की वैल्यू फाइंड करने के लिए हमने यहाँ पे सॉल्व करके हमारा समीकरण बना लिया, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आपको ये क्वेश्चन भी समझ में जरूर आया होगा। चलिए हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखिएगा ये जो प्रश्न आपका है ये भी Polytechnic एंट्रेंस एग्जाम 2011 में पूछा जा चुका है। देखिएगा क्या कह रहा है, लैम्डा का वह मान क्या होगा जिसके लिए three x plus four y is equal to five, five x plus four y is equal to four तथा lambda x plus four y is equal to six एक बिंदु पर मिलती हैं। तो हमें लैम्डा का मान ज्ञात करना है।
यहाँ पे देखिए इस वाले समीकरण में लैम्डा दिया हुआ है तो लैम्डा के जहाँ पे क्या आएगा वो हमें ज्ञात करना है। देखिए इसके दो तरीके हैं, कैसे सॉल्व होंगे आइए हम आपको समझाते हैं। देखिएगा क्वेश्चन आपका क्या है, जो भी दिया है वहाँ पे आपको समीकरण दिए गए हैं, कौन कौन से, three x plus four y is equal to five, five x plus four y is equal to four, lambda x plus four y is equal to six. तीनों रेखाएँ एक बिंदु पर मिलती हैं। यदि प्रथम दो रेखाओं का प्रतिच्छेदन बिंदु तीसरी रेखा पर स्थित होगा तो क्या हो जाएगा, यहाँ से आपको three x plus four y is equal to five और five x plus four y is equal to four से आपको एक जो है यहाँ पे आपको एक्स वाई की वैल्यू मिल जाएगी। एक्स वाई की वैल्यू आपको क्या मिल जाएगी, x is equal to minus one by two मिल गया और y is equal to thirteen by eight मिल जाएगा, ठीक है। अब अगर आप ये सोच रहे हैं कि ये कहाँ से आएगा तो आप देखिए समीकरण एक ये हो गया, ये हो गया, इसमें से आप इसको घटा देंगे, ठीक है। इसमें से जब आप इसे घटा देंगे तो यहाँ से आपको x की वैल्यू मिल जाएगी, तो x की वैल्यू आपको ये मिल जाएगी। और जब आप x की वैल्यू मिल जाएगी तो इन दोनों में से चाहे जिस समीकरण में आप जब x की वैल्यू रख देंगे तो y की वैल्यू मिल जाएगी। तो इतना आप कर सकते हैं, जोड़ना घटाना आपको पता है। तो यहाँ से आपको x की वैल्यू और y की वैल्यू दोनों मिल जाएगी। अब देखिए यह बिंदु कहाँ है, लैम्डा इतने पर स्थित है, तो हम x और y की वैल्यू क्या करते हैं, इसी में रख देते हैं। इस जो समीकरण हमारा लैम्डा वाला था इसी में हम x y की वैल्यू रख देंगे तो हमारा लैम्डा मिल जाएगा। तो लैम्डा इंटू एक्स की वैल्यू आपकी माइनस वन बाई टू है, तो minus one by two plus में फोर इंटू वाई की जहाँ पे हमारा क्या है थर्टीन बाई एट है, तो थर्टीन बाई एट कर दिया जाएगा। तो यहाँ से आप देखेंगे जब हम वैल्यू रख देते हैं तो हमारा लैम्डा क्या हो जाएगा, लैम्डा का मान मिल जाएगा। अब इसे हम सॉल्व कर लेंगे, देखिएगा इसे सॉल्व कर लिए हैं डायरेक्ट यहाँ पे, लेकिन हम आपको सॉल्व करके दिखा रहे हैं। देखिए माइनस लैम्डा बाई टू हो जाएगा, प्लस में आपका तेरह गुणे चार, ठीक है, तेरह गुणे चार आपका हो जाएगा, बटे में आठ हो जाएगा, तो तेरह और गुणे चार आपका हो जाएगा तेरह चौके बावन, ठीक है, ठीक है, चार तीन बारह, चार एक चार और एक पाँच, ठीक है, बटे आठ हो जाएगा, बराबर में आपका छः हो जाएगा। अब आप जब इसे सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे बटे एक लगा सकते हैं, या फिर आप यहाँ पे जब लेंगे तो यहाँ पे आठ हो जाएगा और ये आपका हो जाएगा माइनस चार लैम्डा और बट प्लस में बावन बराबर इतना हो जाएगा, और आठ छंग अड़तालीस, अड़तालीस और चार बावन। जब आप इसे सॉल्व कर लेंगे स्टूडेंट्स तो आपको जो लैम्डा बच जाएगा, सीधे लैम्डा का मान आ जाएगा माइनस जो है वन हो जाएगा। लैम्डा का मान क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, और लैम्डा का मान वन ही आपका राइट आंसर हो जाएगा। ये आपकी थी फर्स्ट मेथड। फर्स्ट मेथड से आप इस प्रकार निकाल सकते हैं, दो समीकरण आप लोग एक साथ में जोड़ घटा करके एक्स एक्स का मान और वाई का मान निकाल करके सीधे इस वाले समीकरण में रख दें, बहुत ही आसान है। या फिर आप आव्यूह विधि से लगाएं तो यहाँ पे आपका आव्यूह विधि से क्या हो जाएगा, तीन समीकरण था तो तीनों समीकरण में एक्स वाई जेड का मान, तीनों का मान यहाँ पे रखेंगे, बराबर ज़ीरो कर देंगे तो हमारा लैम्डा का मान मिल जाएगा।
बोले हो।
तो यहाँ पे आपका ये क्या है, आव्यूह विधि से है। आव्यूह विधि आपको अभी नहीं बताई गई है, आव्यूह चैप्टर नहीं पढ़ाया गया है, तो आपको आव्यूह के सारे के सारे चैप्टर जो है क्वेश्चन जो कराए जाएंगे रिवीजन में, उसी के साथ में ये भी आपको बता दिया जाएगा। तो चलिए अब हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, और आपको ये भी समझ में आ गया होगा। देखिए अगला जो क्वेश्चन आपका है Polytechnic एंट्रेंस एग्जाम 2011 में ये भी पूछा जा चुका है। तो क्वेश्चन देखिए क्या है, यदि रेखाएं x plus q is equal to zero, y minus two is equal to zero तथा three x plus two y plus five is equal to zero संगामी हो तो हमें जो यहाँ पे क्यू दिया गया है, क्यू का मान हमें क्या मिलेगा, ये हमें ज्ञात करना है। देखिए इस क्वेश्चन को हम कैसे सॉल्व करेंगे, तो चलिए देखिए ये क्वेश्चन जो है अभी मैंने आपको बताया था, एक क्वेश्चन जो ऊपर की आव्यूह विधि से आएगा तो उसी टाइप का है। तो चलिए ये क्वेश्चन हम आपको बता देते हैं, तो आप वो भी क्वेश्चन समझ सकते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे तीन समीकरण दिए गए हैं, तीन समीकरण हैं। अब तीन जब समीकरण है तो हम इसे कैसे आव्यूह विधि से लगाएंगे, आइए देखते हैं। देखिए यहाँ पे आपका जो तीनों समीकरण है इसमें हम सबसे पहले क्या मान लेते हैं, जब तीनों रेखाएं संगामी होंगी तो जो हमारा A A one B one और C one, A two B two C two और A T A three B three और सी थ्री, इन तीनों का जो आव्यूह ऐसे बनेगा वो आपको ज़ीरो के बराबर कर देना होगा। अब देखिए यहाँ पे हमारा ए वन बी वन और सी वन कैसे बनेगा। आपको एक जो है समीकरण मैंने बताया था, क्या बताया था, क्या बताया था, A x plus B y plus C बराबर क्या था, ज़ीरो। तो यहाँ से आप अगर इसमें रखें तो यहाँ पे सी की वैल्यू तो आपको क्यू दी गई है, ए की वैल्यू आपको वन दी गई है क्योंकि वन के साथ में एक्स है, लेकिन जो बी प्लस बी वाई चाहिए था वो हमारा यहाँ पे कुछ नहीं दिया गया है, उसको हम क्या मानेंगे, ज़ीरो। तो अगर हम इस वाले समीकरण को लिखें, इस वाले समीकरण को ले लें तो हमारा क्या हो जाएगा, ए की वैल्यू हमारा वन हो जाएगा, बी की वैल्यू हमारी क्या हो जाएगी, ज़ीरो, क्योंकि यहाँ पे बी कुछ नहीं दिया है, और जो हमारी सी की वैल्यू है वो हमारी क्या हो जाएगी, क्यू। इसको हम ए वन कर दें, बी वन कर दें, सी वन, तो ए वन बराबर वन मिल गया, बी वन बराबर ज़ीरो मिल गया, सी वन बराबर ज़ीरो क्यू मिल गया। अब हम अगर यहाँ पर रखें तो यहाँ पर आपको पता है यहाँ पर भी ए बी और सी की वैल्यू हमें ज्ञात करनी है, तो हम इस पर A two B two C three A two B two और सी टू मान लेंगे, ठीक है। तो यहाँ से ए एक्स वन होता है प्लस बी वाई टू हो जाएगा, A x plus B y plus C बराबर ज़ीरो से अगर हम तुलना करेंगे और अगर हम इसको ए टू और बी टू मान लें और सी टू मान लें तो यहाँ से हमें वाई के साथ वाली वैल्यू मतलब बी टू हो जाएगी, तो यहाँ पे वन तो मिल जाएगा, तो हमें वाई क्या मिल सॉरी बी टू हमें क्या मिल जाएगा, बी टू तो वन मिल जाएगा, लेकिन यहाँ पे हमें ए टू नहीं दिया है तो ए टू की वैल्यू आपकी ज़ीरो हो जाएगी, और जो आपको सी टू चाहिए था तो सी टू की वैल्यू आपको क्या दी गई है, माइनस टू। जब आप तुलना करेंगे तो आपको ये सारी वैल्यू मिल जाएंगी, इतना आपको समझ में ज़रूर आ रहा होगा। तो A one B one C one मिल गया, A two B two C two मिल गया। अब यहाँ से देखिए जो तीसरा समीकरण है तो यहाँ पे हमें क्या मिल जाएगा, ए थ्री बी थ्री और सी थ्री। ए थ्री की वैल्यू थ्री, बी थ्री की वैल्यू टू और सी थ्री की वैल्यू फाइव। इतनी चीज़ें हमें मिल गई। अब हम क्या करते हैं, आव्यूह जो हमारा बनाते हैं कुछ इस प्रकार बना लेते हैं। कैसे, जो हमारा अगर संगामी है तो हम क्या करेंगे, A one A two A three, मतलब इस वाले जो है हमारा column A B one B two B three, ये वाला column, C one C two C three, ये वाला कॉलम, इस प्रकार से आपका बन जाएगा। हमें A one A two B two की, A one A two A three की वैल्यू अभी हमने निकाला, B one B two B three की वैल्यू निकाला, C one C two C three की वैल्यू निकाल लिया। तीनों की तीनों वैल्यू हमने क्या है निकाल लिया। अब इसको हम क्या बराबर कर देंगे, जीरो के बराबर कर देंगे। तो ए वन की वैल्यू वन थी, बी वन की वैल्यू ज़ीरो थी, सी वन की वैल्यू क्यू थी। तो सारी की सारी वैल्यू जो दी गई थी वहाँ पर हम रख देते हैं। अब जब हम रखेंगे तो हमारा ये समीकरण बन गया। अब आव्यूह का आपको नियम पता है, हम जिस वाली जो हम अगर इस वाले पंक्ति से शुरू करते हैं, मतलब हम इस वाले पंक्ति से हम अगर मान निकालना शुरू करते हैं, तो जब हम ये वाली वैल्यू लेंगे तो ये बंद हो जाएगा, ये बंद हो जाएगा, ये वैल्यू बच जाएगी। तो हमने वन को ले लिया, इन दोनों को बंद कर दिया, इसका तिरछा गुणा इससे हो जाएगा और माइनस में इसका तिरछा गुणा इससे हो जाएगा। ये आव्यूह का नियम होता है। तो पाँच का नम पाँच हो गया और माइनस माइनस लगा दिए तो माइनस माइनस यहाँ पे आपका माइनस चार हो जाएगा, तो माइनस माइनस प्लस चार हो जाएगा, ठीक है, ये आपका हो जाता है। अब हम इसको आपको थोड़ा और अच्छे से समझाने का प्रयास करते हैं। देखिएगा, अगर कहीं पर आपको दिया गया है A two B two, sorry A one B one A two B two, ये हमें दिया गया है इस प्रकार से। अगर हम इसे निकालना चाहें इसका मान, तो हम क्या करेंगे, A one B two minus में बी वन ए टू कर देंगे, मतलब इसका गुणा इसके साथ कराएंगे और माइनस में इसका गुणा इसके साथ कराएंगे, ये हमारा मान हो जाएगा। बस यही हमने यहाँ पे आगे किया हुआ है। देखिए जब ये दोनों लाइन हम बंद कर देते हैं तो ये आपका ए वन हो गया, ये बी वन हो गया, ए टू और बी टू। तो हमने क्या किया, सेम जो अभी मैंने आपको बताया है वही हमने यहाँ पे किया है। तो सेम इसी प्रकार से जब हम वन को लिए तो हमारा ये बंद हो गया, इतना आ गया। फिर अब हम जीरो को ले रहे हैं तो हमारे ये दोनों बंद हो जाएगा और ये ए वन ए वन हो जाएगा, ये ये बी वन हो जाएगा, ए टू और बी टू हो जाएगा। फिर यहाँ पर भी सॉल्व हो गया। अब जब हमने जीरो ले लिया तो जीरो के साथ चाहे जो गुणा करेंगे हमारा जीरो हो जाएगा। अब फिर हम यहाँ पे देखिए क्यू ले रहे हैं तो क्यू के क्यू को लेंगे तो हमारा ये वाली लाइन बंद हो जाएगी, क्यू के साथ ये वाली लाइन बंद हो जाएगी। अब हमारे पास ये बच गया। अब देखिए जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो हमारा जो वैल्यू आएगा कुछ इस प्रकार से हमारा यहाँ पे मिल जाएगा nine minus three Q is equal to zero. तो थ्री क्यू बराबर हो जाएगा नाइन, तो क्यू बराबर हमारा थ्री मिल जाएगा और यही हमारा राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि हमें क्यू का ही वैल्यू ज्ञात करना था। तो क्यू की वैल्यू हमें क्या मिल गई, थ्री मिल गई। क्यू का हमें जो मान प्राप्त हो गया वो हमें क्या प्राप्त हो गया, थ्री प्राप्त हो गया। तो यही हमारा राइट आंसर हो जाएगा। तो Polytechnic एंट्रेंस एग्जाम 2011 में भी पूछा जा चुका था।
अब चलिए बढ़ते हैं हम अगले प्रश्न की ओर और, और अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। देखिए अगला प्रश्न आपका क्या है, देखिए क्या कह रहा है कि रेखा आठ एक्स प्लस चार वाई और प्लस सोलह बराबर ज़ीरो द्वारा अक्षों पर कटे अंतःखंडों का मान क्या होगा। हमें अंतःखंड का मान ज्ञात करना है। देखिए कैसे ज्ञात करेंगे। अब अंतःखंड का मान, अभी हमने अंतःखंड का आपको एक फार्मूला बताया बताया था, अगर आपको याद होगा तो बहुत ही अच्छी बात है। देखिएगा कैसे ज्ञात करेंगे। कह रहा है हमारा जो समीकरण था आठ एक्स प्लस चार वाई और बराबर में माइनस सोलह था, हमें कैसे ज्ञात करना होगा। हमें एक जो है नियम पता है अंतःखंड का, x upon A plus Y upon B बराबर में ज़ीरो। अब हमें कुछ इसी प्रकार में जब हम ये इस समीकरण को चेंज करेंगे तभी हमें ए और बी की वैल्यू ज्ञात होगी, क्योंकि हमें ए और बी की वैल्यू ही ज्ञात करनी है। अंतःखंड हमारे क्या है, ए और बी ही हैं, तो हम इस समीकरण को अंतःखंड वाले फार्मूले के रूप में बदलते हैं। तो हम क्या करेंगे, इधर हमारा वन आना चाहिए, तो हम क्या करते हैं सबसे जो है माइनस सोलह से, जो कि वैल्यू इधर दी गई है उसी वैल्यू से हम पूरे पूरे समीकरण में भाग दे देते हैं। तो जब हम माइनस सोलह सोलह को माइनस सोलह से भाग दे देंगे, यहाँ पर भी माइनस सोलह से, यहाँ पर भी माइनस सोलह से भाग दे दे रहे हैं। जब हम सबको भाग देंगे तो यहाँ से आपका ये कट जाएगा माइनस सोलह माइनस सोलह वन हो जाएगा, ये आपका इधर कुछ इस प्रकार से हो जाएगा। अब आप जब इसे काटेंगे तो आठ का नम आठ, आठ दूनी सोलह, चार का नम चार, चार चौक सोलह, क्या हो जाएगा जो समीकरण हमें मिल जाएगा अंतःखंड के रूप में x by minus two plus y by minus four is equal to zero. हमारा क्या समीकरण बन गया, x upon A plus y upon B is equal to one के रूप में हमारा बन चुका है। तो यहाँ से जो हमें ए मिल रहा है दो मिल रहा है माइनस में, बी मिल रहा है माइनस चार, तो हमारा जो अंतःखंड का मान हो जाएगा माइनस दो कामा माइनस चार हो जाएगा। तो यहाँ से हमें अंतःखंड के मान क्या मिल गए, माइनस दो कामा माइनस चार, यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। अंतःखंड के फार्मूले पे ये क्वेश्चन डिपेंड था। चलिए हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं और अगला प्रश्न भी आपको कराते हैं। देखिए उस रेखा की प्रवणता क्या होगी जो बिंदु इतने और इतने से मिलकर जाती है। अब देखिए हमें रेखा की प्रवणता ज्ञात करना है, जो कि हमें यहाँ पे दो बिंदु दिए गए हैं, हमें यहाँ पे दो बिंदु दिए गए हैं और हमें रेखा की प्रवणता ज्ञात करना है। तो अब हम इसे कैसे ज्ञात करेंगे रेखा की प्रवणता, इसका क्या फार्मूला होता है, आइए देख लेते हैं। आपको मैंने कल एक जो है फार्मूला बताया था प्रवणता के लिए, m is equal to क्या बताया था, जब आपको दो समीकरण दिया हो x one y one x two y two, मतलब दो आपको बिंदु दिए गए हों, तो आपको अगर प्रवणता निकालना है तो क्या होता है, y two minus y one upon में x two minus x one, ये आपका प्रवणता का फार्मूला होता है। तो यहाँ से वाई टू आपको दिया गया है माइनस टू और माइनस वाई वन आपको दिया गया है टू, तो minus two minus one फिर माइनस टू हो जाएगा और बटे में एक्स टू आपको दिया गया है माइनस थ्री और माइनस में एक्स वन आपको दिया गया है माइनस थ्री। तो माइनस माइनस दोनों प्लस हो जाता है तो क्या हो जाएगा, ऊपर आपका minus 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 two minus two minus four हो जाएगा, नीचे minus three minus three minus six हो जाएगा। मतलब जो यम आएगा आपका वो क्या हो जाएगा, minus four by minus six, minus से माइनस आपका कैंसिल हो जाएगा, दो से काटेंगे तो दो दो नहीं चार, दो तिया छः। जो आपको यम मिलेगा प्रवणता यम बराबर क्या मिल जाएगा हमें, दो बटे तीन हमें प्राप्त हो जाएगा प्रवणता। हमें प्रवणता यम बराबर क्या मिल जाएगी, दो बटे तीन हमें प्राप्त हो जाएगा और दो बटे तीन ही हमारा एकदम से राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन का। तो क्वेश्चन का आपको राइट आंसर प्राप्त हो चुका है। क्या राइट आंसर आपको प्राप्त हो चुका है? दो बटे तीन, जो कि आपका ऑप्शन नंबर बी में है, यही आपका आंसर हो जाएगा। तो प्रवणता का फार्मूला आप लोग याद कर लीजिएगा अगर नहीं याद है। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। जल्दी जल्दी से सारे के सारे क्वेश्चन हम देख ले रहे हैं। देखिए अब दिया गया है रेखा x बराबर y और y बराबर root three x plus two के बीच का कोण क्या होगा। अब हमें बीच का कोण ज्ञात करना है, हमें फार्मूला पता है tan theta वाला फार्मूला होगा। तो यहाँ पे देखिए Polytechnic एंट्रेंस एग्जाम 2013 में ये भी प्रश्न पूछा जा चुका है, तो ये कैसे लगेगा आइए हम देख लेते हैं। यहाँ पे आपको जो समीकरण दिया गया है x बराबर y दिया गया है और y बराबर आपको क्या दिया गया है, y बराबर दिया गया है root three x plus two और इसका हमें ज्ञात करना है बीच का कोण। चलिए देखते हैं बीच का कोण कैसे ज्ञात होगा। समीकरण पहला हमारा हो गया, दूसरा हो गया, दो समीकरण हमें मिल चुके। हमें क्या ज्ञात करना है, हमें बीच का कोण ज्ञात करना है। आपको पता है tan theta बराबर क्या होता है, tan theta बराबर M one minus M two upon one plus M one into M two होता है। हमें यहाँ पे प्रवणता चाहिए, इसकी भी प्रवणता चाहिए, इसकी भी प्रवणता चाहिए। अब देखिए प्रवणता होता क्या है, प्रवणता आपको पता है क्या होता है। आपको एक समीकरण जरूर आपको मैंने बताया था y बराबर एम एक्स प्लस सी का फार्मूला, ये मैंने आपको एक बताया था। अब इसमें जो आपको यम दिया गया है यही तो प्रवणता है। अब यहाँ पे इस समीकरण में देखिए y बराबर एम एक्स से आप तुलना कीजिए क्या है, y बराबर x दिया गया है प्लस में c की जगह पे अगर हम जीरो कर दें, x m की जगह पे हम वन कर दें तो हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पे जो इस ये वाला समीकरण है इसे हम इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, y बराबर वन इंटू एक्स प्लस में ज़ीरो, ऐसे कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको यम क्या मिल रहा है, यम बराबर वन मिल रहा है, तो हमने यम वन को क्या कर दिया, वन कर दिया समीकरण पहले से। दूसरा समीकरण देखिए y बराबर m x plus c, m की वैल्यू यहाँ पे रूट थ्री मिल रही है, तो एम टू को हमने क्या कर दिया, रूट थ्री कर दिया। हमने क्या किया, दो हमने प्रवणताएं निकाल ली दोनों समीकरण से, y बराबर एम एक्स प्लस सी के फार्मूले से, ठीक है। तो हमें देखिए tan theta का वैल्यू निकालना था, हमें थीटा ही निकालना है। तो tan theta बराबर हमने क्या किया, M one minus M two upon one plus M one into M two. M one की वैल्यू वन थी, एम टू की वैल्यू माइनस रूट थ्री थी। तो हमने क्या किया, one minus root three upon one plus root three हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए हमने क्या किया, इसका तिरछा गुणा करा दिया और हमने परिमेयकरण करा दिया, ठीक है। तो हमारा जो टोटल जो सॉल्व करेंगे तो हमें वैल्यू क्या मिल जाएगी, two minus root three. Tan theta बराबर हमें क्या मिल जाएगा, tan theta बराबर मिल जाएगा टू माइनस रूट थ्री, ठीक है। अब हमें tan theta बराबर जब टू माइनस रूट थ्री मिल गया तो हमें पता है टू माइनस रूट थ्री हमारा किसका मान होता है, tan fifteen degree का। तो tan fifteen degree हमारा किसके बराबर हो गया, tan theta के बराबर हो गया। tan से tan cancel हो जाएगा, थीटा बराबर फिफ्टीन डिग्री प्राप्त हो जाएगा और यही हमारा एकदम से करेक्ट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। देखिए ऑप्शन आपको कहाँ दिया गया है, fifteen degree, option number A दिया गया है, तो ये आपका एकदम से करेक्ट हो जाएगा। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखिए इसमें आपको बीच का कोण निकालना है, लेकिन यहाँ पे आपको यम नहीं दिया गया है। यहाँ पे आपको ए दिया गया है, बी दिया गया है, A one B one A two B two दिया गया है। तो ये आपको कैसे निकालना है बीच का कोण, इसका एक फार्मूला होता है। देखिए Polytechnic एंट्रेंस एग्जाम 2012 में भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है, जितने भी क्वेश्चन लिए जा रहे हैं पूछे जरूर गए हैं। तो देखिए यहाँ पे आपको देखिए समीकरण एक को हमने मान लिया, पहला ये समीकरण, दूसरा ये समीकरण। हम इसको क्या करते हैं, A X B Y plus C से बराबर, सी से हम क्या करते हैं, तुलना करते हैं। तो हमारा ए वन मिल जाएगा रूट थ्री और बी वन मिल जाएगा माइनस वन, ए टू मिल जाएगा वन और बी टू मिल जाएगा माइनस रूट थ्री। तो हमारा यहाँ से हमने क्या किया, A one B one A two B two, इनकी वैल्यू हमने फाइंड कर ली। अब देखिए इसका एक फार्मूला होता है, अगर A one A two B one B two दिया हो तो tan theta बराबर होता है B one A two minus B two A one upon में A one A two plus B one B two. अब जब हम इसमें ए, सारी की सारी वैल्यू जो हमारी दी गई है हमने अभी निकाल लिया है A one B one A two B two की वैल्यू, जब इसमें रखेंगे और सॉल्व करेंगे तो हमारा जो राइट आंसर मिलेगा, थीटा का जो वैल्यू मिलेगा वो हमें मिल जाएगा थर्टी डिग्री और थर्टी डिग्री हमारा राइट आंसर हो जाएगा। इस क्वेश्चन को आप सॉल्व कर लीजिएगा, जो भी अगर नहीं लगेगा तो आपको रिवीजन कराने के साथ साथ टाइम पे जो आपको क्वेश्चन सॉल्व करा दिया जाएगा। थर्टी डिग्री आपका क्या आ रहा है, राइट आंसर आ रहा है। मैंने आपको फार्मूला बता दिया, तरीका बता दिया, आप लोग क्वेश्चन अपने आप जरूर सॉल्व कर लीजिएगा। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखिए अगला प्रश्न आपका होमवर्क का है, आप लोग अपने आप करिएगा घर पे, और जो अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो कमेंट में हमें अवश्य बता ज़रूर दीजिएगा। और आपको सारे के सारे चैप्टर वाइज जितने भी पीडीएफ्स हैं वो आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएंगे, तो आप लोग टेली टेलीग्राम चैनल पे ज़रूर वहाँ पे रहिए, जिससे आपको सारे के सारे पीडीएफ मिल जाएँ। तो अगर आपको आज की वीडियो मज़ेदार लगी हो, अच्छी लगी हो, तो वीडियो को प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा और अपने सभी दोस्तों के पास में, फ्रेंड्स के साथ में वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। कल से आपका रिवीजन सीरीज शुरू कर रहे हैं, तो आप लोग फुल सपोर्ट, फुल जो है एनर्जी के साथ में डेली की क्लासेस अटेंड कीजिए और फुल एनर्जी के साथ में आपको कल की वीडियो जो है अटेंड करनी है। तो चलिए फिर मिलते हैं कल के लिए, तैयार रहिएगा, खा पी कर खा पी करके आप लोग आइएगा, जिससे हम एनर्जेटिक होकर के एक साथ बढ़िया से पढ़ाई करें और हमारा जो रिवीजन हो बहुत ही गजब का हो, बहुत ही शानदार हमें रिवीजन करना है। तो चलिए फिर मिलते हैं कल की नए वीडियो में और एक नए शुरुआत के साथ में। धन्यवाद, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ में।